भारत माता की भारत माता की देवी सम्मक्का सरलम्मा की जै यदादरी लक्ष्मी नर्चि महस्वामी की सकल जनसभागु वच्चिना तेलंगणा बंदु वल्कुणा सुभांका अक्षिलू तेलंगणा की इस महान धर्ति को मैं आदर पुर्वक नमन करता हूँ ऐसा लग रहा है जैसे मैं अपने कुटुम के बीच आ गया हूँ आप सभी तो मेरा परिवार हो ना कुटुम सब्यू ला रहा हूँ बिशी आत्मगवरों सभा इसका हिस्सा बनना मैं अपना सोभाग्य मानता हूँ और ये धर्ति ये मैदान इसका मेरे जिवन में बहुत बड़ा स्थान है 2013 में आप सबने मुझे बुलाया था इसी मैदान में और आप लोगों ने टिकट रखा था कि जो मोदी जी की सभा में आना चाहता है उसको टिकट लेना पड़ेगा पैसा देना पड़ेगा हिंदुस्तान के राजनितिक जीवन की ये पहली और सबसे बड़ी घटना थी और पूरे विश्व में एक खबर फैल गई हिंदुस्तान के जनजन में पहुँच गई और एक प्रकार से इसी मैदान में मोदी को प्रधान मंत्री बनाने की पक्की नीव रखने का काम हैद्राबाद ने इसी मैदान ने आप लोगों ने किया था और मैं आज विश्वाद से कहता हूँ जिस मैदान से मिले आसिरवाद मोदी को प्रधान बना दिया इसी मैदान के आपके आसिरवाद बीजेपी का पहला मुख्यमंत्री बीशी मुख्यमंत्री यहीं से बनेगा मंच पर मेरे साथ पवन है लेकिन मैदान में आंदी है तेलंगणा में बदलाव की जो आंधी चल रही है उसे इस विशाल जन सभा में भी मैसूस किया जा सकता है आप लोग तेलंगणा के कोने कोने से आए है और अपने साथ एक स्पस्ट संदेश भी लाए है तेलंगणा का विश्वास अब बीजेपी पर है हमारे बीसी साती हो गरीब हो दलीत हो सभी ने तेलंगणा में परिवर्तन का मन बना लिया है पिछले नव वर्षों से यहां तेलंगणा में विकास विरोधी बीसी विरोधी एससी एस्टी विरोधी सरकार है इस तीस नमेंबर को आप लोगों के पास तेलंगणा की बीसी विरोधी सरकार को उखाड फैंकरे का बैतरीन आउसर है अब तेलंगणा में कमल ही कमल खिले ये आपको सुनिश्चित करना है नाकोटुमसब्यूलारा तेलंगणा का गठन तीन मुद्धों पर हुआ था पानी, पैसा और रोजगार निलो, निधुलो और नियामाकालो इन तीनों मुद्धों पर जन विरोधी सरकार ने तेलंगणा के लोगों के साथ दोखा हुआ है अलग तेलंगणा राज के अंदुलन में हमारे बीसी भाई बहनों की बहुत बड़ी भुमिका थी वो अंदुलन में सबसे आगे थे अलग राज के लिए हमारे कितने ही साथी शहीद हो गए थे लेकिन तेलंगणा बनने के बाद यहां ही सरकार ने सबसे बड़ा दोखा हमारे बीसी साथियों के साथी किया यहां की सरकार ने बीसी हितों की लगातार उपेख्षा की तेलंगणा में इतनी बड़ी ओवी सी एसी, एस्ती आबादी है लेकिन उनकी अकांचाओ पर बी आरेस ने कभी ध्यान नहीं दिया वो अपने परिवार में ही लगा रहा यहां तो बी आरेस की दो टीमें तो साब दिखती है एक परदे के पिछे सी टीम भी है यह कॉंग्रेस का सी है ना यह सी बी आरेस की सी टीम है यह कॉंग्रेस बी आरेस की सी टीम है बैक पर क्लास के आकांचाओ ए कॉंग्रेस के भी एजन्डे में शामिल नहीं है कॉंग्रेस और बी आरेस दोनों के ही डी एने में तीन बाते कॉमन है एक परिवारबाद, दूसरा ब्रस्टाचार और तीसरा तुष्टी करण इन परिवारबादी पारियोट्रियों के समुरक्षण में ब्रस्टाचार फलता है, फुलता है और आउसर भी सिर्फ और सिर्फ ना ते रिष्टेदारों को ही मिलता है परिवारबाद की मानसिक्ता से चलने वाली बी आरेस और कॉंग्रेस यहां कभी भी किसी बीसी को सियम नहीं बनने देगी साथियों यह NDA है, BJP है जो ओविस्टी हितों का सबसे ज़्यादा ध्यान रखती है उन्हें सबसे ज़्यादा प्रतिनी जीत्व देती है BJP का हमेशा से यह प्रयास रहा है कि दलित, पीडित, शोशित, बंचित, पिछडे, आदिवासी समुधाई को उचीत प्रतिनी जीत्व मिलता रहे जब अटल विहारी वाजपाई की सरकार थी और हमेश सेवा करने का मोका मिला तो APJ अब्दुल कराम जी को हमने देश का राश्पति बनाया 1996 में जबादिवासी नेता PA संगमा जी का नाम लोगसभा के स्पीकर पत के लिए चुना गया तो अटल जी ने समर्थन का नित्रत्व किया 2012 में राश्पति चुनाओं में भी BJP ने PA संगमा जी के नाम का समर्थन किया NDA ने ही GMC बाल योगी जी को स्पीकर पत के लिए नामित किया था जो देश के पहले डलीत लोगसभा अध्यक्ष बने थे जब BJP को अउसर मिला तो उसने डलीत समुधाई से रामनाथ को विज्जी को राश्पति बनाया जब BJP को मोका मिला तो उसने आधिवासी समुधाई से द्रवपदी मुर्मी जी को राश्पति बनाया और यही मैदान है जितने आधेश दिया था आप लोगों ने और जब पुर्ण बहुमत BJP को मिला और देश में पुर्ण बहुमत वाली सरकार का पहला OBC प्रधाई मंत्री बनाने का आपने मुझे आउसर दे करके एक OBC का सम्मान किया था और जैसे इसी मैदान छे पुर्ण बहुमत वाली सरकार का OBC प्रधाई मंत्री पहली बार बना पुर्ण बहुमत वाली सरकार का BJP का CMB OBC पहली बार यहाँ बनने वाला है परिवारवादी पार्टियां कभी किसी दलीत किसी पिछडे किसी आदिवासी को आगे नहीं बढ़ने देती जबकि आज भाजपाद देश की एक मात्र पार्टी है जो OBC समुदाय को सबसे ज़्यादा प्रतिरित्व देती है केंद्र की NDA सरकार में 27 OBC मंत्री है जो आजादी के बाद पहली बार इतनी बड़ी तादाद में OBC मंत्री केंद्र सरकार का नित्रुत्व कर रहे है आज देश में BJP के 85 OBC MPs है आज देश में BJP के 365 OBC विदान सबा सदस्य है आज देश में BJP के 65 OBC विदान परिशद सदस्य है तेलंगना में भी BJP अपने BC साथियों के हितों को सबसे ज़्यादा खाल सकती है कोई और पार्टी नहीं कर सकती है आप लोग खुद साची हैं किहां तेलंगना में बैकपर क्लास को आगे बढ़ने से लिए सही समझादन नहीं दिये जाते बैकपर क्लास के युवाओं को नोकरी देने में भी तेलंगना संका गंबिर नहीं है बैकपर क्लास के युवाओं का भी स्किल डवलपमेंट हो इस पर भी तेलंगना सरकार उतना ध्यान नहीं देती BC कल्याण के लिए यहां BRS ने हर साल एक हजार करूर रपिये का फन देने का वादा किया था आप बताईए क्या इन मैंसे किसी वादे को पुरा किया क्या कोई वादा पुरा किया क्या एक भी वादा पुरा किया क्या साथ्योग कॉंग्रेस और बियारेस ने कभी भी पिछड़ा बर्को निर्णे लेने का अधिकार नहीं दिया कभी उनका मान नहीं बढ़ाया यह बाजपा है जितने OBC कमिशन को सम्वेधानिक दरजा दिया यह बाजपा ही है जितने OBC आरक्चन सवसोधन बिल को सदन से पास कराया इस बिल की बज़र से राज सरकारों को OBC लिस्ट तैयार करने का अधिकार मिला है यह बाजपाई है जितने मेडिकल और डेंटल कॉलेजों में OBC के लिए 27% रिजर्वेशन को लागू किया हमारी एक कदम सोशल जस्टिस सामाजिक न्याय की दिसा में हमारे कमिटमेंट के प्रमान है जब हम गावों में लोगों को पांच लाग रुपिय के मुप्त लाज की गारंटी मिलती है तो इसका बहुत बड़ा लाब बैकवर्ड कम्यूनिटी को ही मिलता है समाज के हर वर्ग को आगे बढ़ाने सम्मान के साथ जीने और न्याय पाने का आउसर मिले यही बाजपा का प्रयास है इसलिए आज बीसी एसी एस्टी गरीब वन्चीत सोशित वर्ग का हर व्यक्ति भाजपा के संकल्प के साथ खड़ा है साथियों हमारे बीसी समुदाए में बहुत बड़ी संख्या में विश्व कर्मा भाई बहन भी आते है विश्व कर्मा साथियों के बीना रोज मरा का जीवन की कल्पना भी नहीं की जा सकती है हमारे कुमार हो, सुनार हो, सुथार हो, मुर्तिकार हो, कपड़े धोने वाले हो, कपड़े सिलने वाले हो, जूते बनाने वाले हो, बाल काटने वाले हो, ऐसे बहुत से साती BC समुदाई से ही आते हैं ऐसे लोगों के लिए भाजपास सरकार ने PM विश्व कर्मा योजना बनाई है इस योजना के तहट हमारे विश्व कर्मा भाई और बैनों पर 13,000 करोर रुपिये खर्च किये जाएंगे इससे उन्हें अपना जीवन सतर उठाने में अपने जीवन से अन्य परिशानिया दूर करने में बहुत बड़ी मदद मिलेगी नकुदुम सब्यूलारा कहते हैं अहंकार किसी का भी हो उसको टिकने नहीं देता है बी आरेस के नेताओं में भी वही अहंकार दिखता है 2019 के लोग सबाचना में तेलंगना के लोगों ने ऐसे अहंकारी सियम को अपने वोट की ताकत से जवाब दिया था इसी बोखला हट में यहां के नेता मोदी को गाली देते रहते हैं बी आरेस के प्रस्टाचार के तार बिल्ले के सराब गोटाले से भी जुड़े हुए हैं जाँच एजन्सियों ने जम उनके प्रस्टाचार की जाँच शुरी की तो यह लोग जाँच एजन्सियों को भी गालिया देने लगे हैं लेकिन आज मैं ऐसे लोगों को दंके की चोट पर कहना चाहता हूँ ब्रस्टाचार के खिलाब कारवाई होके रहेगी जिनोंने जन्ता को लूटा है उनको लोटाना ही पड़ेगा और मैं एक प्रस्टाचार के भाईयों बेनों यह मोदी की गारंटी है साथ क्यों ब्रस और कॉंग्रेस अलग अलग नहीं है एक ही सिक्के की दुबाजू है कॉंग्रेस ने साथ दसक में परिवारबाद और प्रस्टाचार का जो मॉडल डेवलप किया बी आरेज उसी पर चल रही है दोनों की मंसा मिलकर राज्य की संपत्ति को लूटने की है यह दोनों पार्टियां अपने बेटा बेटी को आगे बढ़ाने में लगी है उन्य आपके बेटे बेटियों की कोई परवा नहीं है बी आरेस ने सप्ता में आने के लिए जो बड़े बड़े वादे किये थे उनमें से किसी वादे को पुरा नहीं किया तेलंग्रा की सरकार ने युवाओं के साथ सबसे बड़ा विश्वास गात किया है T.S. P.S.C. परिक्षा की तैयारी कर रहे चात्रों को नो वर्सों से सिर्फ और सिर्फ दोखा मिल रहा है चात्रों ने वर्सों तक परिक्षा होने का इंतजार किया और जब परिक्षा का एलान हुआ तो पेपर लिख हो गया B.R.S. की नाकामी ने तेलंगना की एक पूरी पीड़ी का बविश्व बरबात कर दिया और ये हाल सिर्फ एक परिक्षा का नहीं है राज्य में होने वाली हर परिक्षा में गड़बडी इस सरकार की पहचान बन गई है आज युवा पूछ रहे हैं B.R.S. के रोजगार के वादे का क्या हुआ हर महिने बेरोजगारी भत्ता देने का बादा करके B.R.S. ने इस वादे को भी पुरा नहीं किया आज भी तेलंगना में टीचर्स के हजारों पर खाली है और हजारों स्कूल तो ऐसे हैं जहां सिर्फ एक टीचर है आप मुझे बताईए तेलंगना के युवाओं को दोखा देने वाली उनके बविश्य से खेलने वाली बियारे सरकार जानी चाहिए कि नहीं जानी चाहिए ये सरकार जानी चाहिए कि नहीं जानी चाहिए इनको हटाना चाहिए हर गाउं गली से हटाना चाहिए ना कुटम सब्यू लारा बियारेस ने तेलंग राके मेरे गरीब पाई बैनों पर उनको जो डबल बेजरूम की वाले गर देने के सपने दिखाए थे लेकिन ये वादा भी बियारेस का हवा में हवा में उड़ गया एक तरब बियारेस का ट्रेक रिकॉर्ड है तो वहीं बीजेपी का सेवा काल भी है केंद्र में बीजेपी सरकार ने हमारे पिछले नौ साल के सेवा काल में गरीबों को चार करोड पक के घर बना करके दिये है पी-एम आवास योजना अर्बन के तहर तेलंगना में भी शेहरों में दो लाग प्रचाज ज़ार से ज़ाजा घर बने हैं हमने गरीब की हर चिंता का हर जरुत का ध्यान दखा है तीन-चार दिन पहले ही हमने ये भी ताई किया है कि पी-एम गरीब कल्यान अन्य योजना को आप जानते हो जब कोविड का कानखन था पूरी दुनिया जिन्द्नगी और मौत का संकट जेल रही थी परिवार में एक वेक्ति दूसरे को मिल नहीं पा रहा था काम काई थप हो चुके थे तब गरीबी से निकला हुआ मोदी जो गरीबी को भली भाती जानता है समझता है गरीबी को जी करके आया है उसने ताई किया कितना ही संकट क्यों ना आ जाए मैं गरीब के बच्चों को भूखे नहीं सोने दूगा मैं गरीब का चूला कभी भूखने नहीं दूगा और इसलिए हमने गरीबों के लिए मुप्त अन्न की योजना शुरू की आज भी इस देश के 80 करोर लोगों को मुप्त अनाज दिया जाता है और ये योजना ये डिसंबर में पुरी होने वाली है डिसंबर में योजना पुरी हो रही है लेकिन गरीबी को जानने वाला मोदी गरीबों को ऐसे असहाय नहीं छोड़ सकता है और इसलिए मैंने संकल्प किया है मैंने निश्चे किया है कि गरीबों को वो जो आज अन्न मिल रहा है उसे आने वाले पांच साल के लिए और बढ़ाया जाएगा पांच साल और बढ़ाया जाएगा आप सब अपने मोबायल पॉंट निकाल करके फ्लैस चालू किजिए गरीबों के कल्यार में आपके मोबायल की फ्लैस चालू किजिए गरीबों के कल्यार के लिए मोबायल की फ्लैस चालू किजिए पांच साल के लिए मुपतानाच की स्योज़रा के समर्तन में आप अपनी फ्लैसलाइट चालू कीजिए हर एक के मोबाइल की फ्लैसलाइट चलनी चाहिए ये गरीबों के कल्यार के लिए है ये मोदी की गारंटी का समर्तन है ये मोदी की गारंटी का समर्तन है गरीबों का कल्यार ये हमारे दिलों में है और इसलिए इसलिए इतना बड़ा जन समर्तन मिल रहा है मैं आपका बहुत बहुत आपार हूँ बुले बारत माता की बारत माता की यानि ये गरीबों को मुप्त राशन की योजना अब आने वाले पांच साल और चलेगी इसका लाप तेलंगना के भी लाखों गरीबों को मिलेगा साथियों बी आरेस ने राज्जी के किसानों के साथ भी विश्वाद गात किया है एक लाप तक का लून माप करने का बादा करके यहां के इस सरकार ने जो खेल खेला है वो यहां के किसान अच्छी तरह समगते है यह बाज़पा सरकार है जो अपने किसान भाई बेहनों के हर इतका ध्यान रखती है पी-एम किसान सम्मान युजरा के तहट हमने यहां के किसानों को नव हजार करोर रुपिये सीधे उनके बैंक खापों में बेजे हैं इससे तेलंगना के 35 लाग किसानों को सीधा फाइदा हुआ है इसमें बड़ी संख्या में बैकवर्ड कम्यूनिटी के किसान सामिल है साथियों आज तेलंगना के लोगों के साथी पुरा देश 2047 जब देश आजादी के 100 साल मनाएगा हम बिखिद भारत का लक्ष लेकर के माडाण में उत्रे हैं इसी लिए काम कर रहे है भाययों बैंजों आप इतनी बड़ी तादाद में आए इस माडान ने मुझे फिर से एक बार उसके प्यार का एसास करा दिया है उसके आफिरवात की ताकत का एसास करा दिया है तेलंगना का तेजी से और जोगी क्विकास हो यहां के नौ जबनों को रोजगार मिले इसके लिए बीजेपी सरकार प्रतिवद्द है बीजेपी सरकार हर छेत्र में तेलंगना के विकास के लिए काम करेगी इसके लिए तेलंगना में double engine की सरकार जरूरी है तेलंगना में भाज़पाद सरकार बनाने के बाद DC गवरों को बढाने के लिए ठोस कदम उठाए जाएंगे भाज़पा हमेशा आपके विश्वास को मजबूत करने का प्रयास करेगी बिश्वास किस लहर को आप तेलंगना के जन जन तक कौने कौने साख ले करके जाएए आप इतनी बड़ी तादाद में आए नव जबानों का जो मैं जोस देख रहा हूँ मैं साब देख रहा हूँ तेलंगना में बीजेपी की सरकार बनाने का अपने फैसला कर लिया है मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की भारत माता की जै आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद लिए जाद बारत माता की जैए जाद रहा हूँ रहा हूँ